Airtel cheat कर रहा था अपने Customers को दुनिया की सबसे गरीब देशों में से एक देश में। Customers को Cheat करके Airtel करोड़ों में कमा रहा था और इसके लिए Airtel को 2.1 मिलियन डॉलर का फाइन किया गया, जो इंडियन रुपीस में 19 Crore रुपया होता है। प्रॉफिट करने के लिए कंपनियां कितना नीचे गिर सकता है जान के आप हैरान हो जाओगे। तो चलिए चलते हैं इस शर्मनाक घटने की जड़ तक। आपको भी अगर ऐसा कभी लगा है कि आपके Mobile नंबर पे विदाउट रीजन बैलेंस कट गया या फिर कोई सर्विस आपके रिक्वेस्ट के बिना ही एक्टिवेट हो गया, यानी वैल्यू एडेड सर्विस, और जिसके लिए डेली आपका बैलेंस कट रहा था या फिर आपको चार्ज किया जा रहा था, तो अगर ऐसा कभी आपके साथ हुआ है, आपका एक्सपीरियंस ज़रूर कमेंट्स में शेयर कीजिएगा। Airtel एक इंडियन टेलीकॉम कंपनी है और सिर्फ इंडिया में नहीं, ये पूरे दुनिया में 18 देशों में अपना बिजनेस चलाता है और Airtel कहता है कि वो अफ्रीका की सबसे बड़ी टेलीकॉम ऑपरेटर है। यह घटना घटी है मलावी में। मलावी साउथ ईस्टर्न अफ्रीका की एक देश है और मलावी को दुनिया की सबसे गरीब देशों में चुना जाता है और Airtel ने उन देश के लोगों को Cheat किया है। मलावी के Airtel Customers ऑलरेडी कंप्लेन कर रहे थे कि उनके प्लान के हिसाब से उनको जो बेनिफिट्स मिलना चाहिए वो उनको नहीं दिया जा रहा है, यानी उनके अकाउंट पे वो बेनिफिट्स क्रेडिट नहीं हो रहे हैं। अगर वो कस्टमर केयर में कॉल करते हैं और कॉल करके कंप्लेन करते हैं तभी उनको वो बेनिफिट्स मिल रहा था। बहुत सारे कंप्लेन्स आने के बाद इसके ऊपर the Competition and Fair Trade Commission ने एक इंक्वायरी बिठाया। ये इंक्वायरी स्टार्ट हुआ सिक्सटीन्थ ऑफ सितंबर 2021 में और ये इंक्वायरी खत्म होने के बाद जो रिजल्ट निकल के आया है वो सुनने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। इंक्वायरी के बाद ये जाना गया कि मलावी के जो Airtel Customers है उनको हर महीने बोनस एयर टाइम्स मिलता था महीने के 14 तारीख को, और Airtel ने ये बोनस एयर टाइम देना कंप्लीटली बंद कर दिया। हाउएवर ये लेकिन Airtel को देना था तो उन्होंने वो बंद कर दिया और ये बंद करके उन्होंने सिर्फ उन्हीं लोगों को ये बोनस एयर टाइम देना स्टार्ट किया जो लोग ये नोटिस कर रहे थे कि उनको ये बोनस एयर टाइम नहीं मिला है, और अपना टाइम निकाल के कस्टमर केयर में कॉल करके जो लोग कंप्लेन कर पा रहे थे सिर्फ उन्हीं लोगों को Airtel ये बोनस एयर टाइम क्रेडिट कर रहा था अकाउंट में। और इसी तरह से Airtel ने अपने Customers को बोनस एयर टाइम नहीं दे के वहां पे 2.1 बिलियन कवाचा का प्रॉफिट किया है। ये इंक्वायरी रिपोर्ट निकल के आने के बाद Airtel को 19 Crore रुपया फाइन किया गया है, जो डेफिनेटली एक काफी शर्मनाक घटना है। अगर आपके साथ भी ऐसा कभी हुआ है कि आपने रिचार्ज किया है और उसके बाद आपको लगा है कि आपको जो बेनिफिट मिलना चाहिए वो नहीं मिला, या फिर आपका बैलेंस कट गया, या फिर आपके वहां पे कुछ एडिशनल सर्विस स्टार्ट हो गया, अगर आपके साथ ऐसा कभी हुआ है जरूर कमेंट्स में अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिएगा। दोस्तों thank you so much for watching, I love you, चलो बाय।